है लो काईज वेलकम डूरेकियास और इडियो चनल और गैस नए स्मार्टफोन तो हम सब यहां पर परचेस करते हैं थोड़े टोड़े टाइम में जो है नए नए स्मार्टफोन आते रहते हम सब यहां पर परचेस करते रहते हैं लेकिन आज की स्टुडियो बहुत ही ज़द आने वालों तो नए फं अगर आप लेने वाले हो तो ज़रूर से यह वीडियो को start टूंड डेखना ज़रूर्बhm canapas kunक्तर एक वृटी ओ हाने वाली है तो इसी बात स्थीकल को लाइक वीडियो का लेकर टार्गेट रखते हूं 2020 में आपको इंडिया में कौन से देखने को मिलेंगे सारी चीज़ों के बारे मैं दीटेल में बतायों प्राइस पॉंट स्पैक्ज कौन से स्मार्टफोन आपको देखने को पढ़ेगा सबसे पहले बात कर लेते हम यहाँ पर डिजाइन और पिल कॉलिटी को लेके तो मैं आपको बता दूँ जबी आप अगर नए स्मार्ट फोन पर चेस करने जाते हो तो अगर दस हजार के नीचे का स्मार्ट फोन है तो आप डेफिनेटली जो पॉली कार्बनेट ब आपको अलग सा एक इन हैंट फील जबर्दस सा देखने को मिलता है और अगर आप 12000 के उपर पे कर रहे हो तो मैं नहीं बोलूँगा आपको पॉली कार्बनेट के साथ में जाओ हमेशा जो है ग्लास बोड़ी के साथ में आपको जाना चीए क्योंकि आप इतना पे कर रहे ह आपको जो प्रीमियमनेस जो है आपके हाथ में जो इन हैंट फील है वो जबर्दस आपको डेफिनेटली जो है मिलना चीए सो काई सेगेंड फीचर के अगर हम बात करें जोके वन आफ दीज इंपोर्टन फीचर है था स्मार्टफोन पर वह है फोन का डिस्प्लेइ बहुत सारे लोग इसको इंपोर्टन सी नहीं देते है रेजलूशन कौन सा मिल रहा है कितरे निट्स की ब्राइटनेस देखने को म करते हैं च्रकापम संब्सक्राइब की चीज़ेंस प्राइटी नहीं मिलता है लेकिन अगर आप उप्स भी यरे न तो फुल HD प्लस resolution का display आप mostly जो prefer करना अगर आप 10,000 के उपर की price point पे इंडिया में phone purchase करते हो तो अगर 87,000 का phone है तो HD प्लस resolution यहाँ पर आप यहाँ पर जा सकते हो TFT display कभी भी purchase मत करना सबसे कम IPS panel आप यहाँ पर use करना यह purchase करना और 10,000 के नीचे HD प्लस चल जाएगा लेकिन 10,000 के उपर जो है कभी भी फुल HD प्लस resolution के साथ में जाना क्योंकि जो फुल HD का जो मज़ा है वो HD में नहीं है और अगर आप 15,000 उपर या 20,000 तक की range में अगर आप invest करें को भी smartphone के display में तो मैं आपको recommend करूँगा कि जबी भी अगर आप phone ले रहे हो तो AMOLED display के साथ में जाना IPS 20,000, 25,000 की range में purchase मत करना AMOLED display में जो मज़ा है ना जबरदस थे और आप 90 Hz, 60 Hz, 120 Hz है वो ठीक है आर अपनी price point पे लेकिन अगर आप 20,000 तक की आप invest करो या 15,000 के उपर भी अगर आप invest करते हो तो हमेशा AMOLED display के साथ में जाना आपका एक अलगी experience, viewing experience जो आपका जबरदस बन के निकलेगा IPS के comparison में तो 10,000 के नीचे IPS HD display के साथ में आप जा सकते हो 10,000-12,000 के उपर अगर आप जा रहे हो तो हमेशा full HD plus revolution का display लेना चाहे IPS 4 या AMOLED मिलता है Samsung वगरा में तो ठीक है और 15,000 उपर के उपर आप जबी भी purchase करते हो तो make sure के हमेशा आप AMOLED display के साथ में जाओ तो यह जो है buying guide जो है आप हमेशा यहां पर अपने जो दिमाग में बिठा के रखना आपका जो डिस्प्ले का experience हो काफी जवदस निकलेगा इस तीसरी चीज़ के अगर हम बात करें तो आपको बता दूँ वह है RAM and storage बहुत सारे लोग खाली इसी क्या देखते है RAM जादा हो गया स्मार्टफोन स्मूथ चलेगा ऐसा नहीं होता है वह आगे चलके मैं आपको बताऊंगा काई से फोन स्मूथ होता है लेकिन RAM and storage भी आपको यहां पर स्मार्टफोन में नया पर्चेस करने से पहले देख लेना चाहिए और 2020 में क्या हालात है हमारे पूरा काम स्मार्टफोन से ही होता है और स्मार्टफोन मतलब एक बहुत बेसिक नीड हमारी बनके बैटा हुआ है और आगी चलके तो और यहां पर जो स्मार्टफोन के इस्तमाल करेंगे हम एप दो अगरा दालेंगे मूवीज दालते और भर देते हैं पूरे फोन को तो आपको मैं बता दूँ अगर आप 10,000 के ऊपर पे कर रहे हो कोई स्मार्टफोन ले रहे हो तो चार जीबी चौसर डीवी से कम मेमरी आज की डेट में पर आपके स्मार्टफोन में होना ही चाहिए क्योंकि स्टोरेज आज की डेट में बहुत जाजा इंपोर्टेंसी रखता है अगर मैं आपको बुलूओ के दस जार के नीचे की प्राइस पंट पे अगर आपको एम्मसी स्टोरेज टाइप देखने को मिलता है तो ठीक आप पर्चेस कर सकते हो लेकिन 10-12,000 की रेंज के का फोन कोई भी आप पर्चेस कर रहे हो तो मेक शॉर कि हमेशा जो आपकी स्टोरेज जो रहे वह आपका यूएफस 2.1 स्टोरेज टाइप के साथ मिलो ताकि जो रीड एन राइट स्पीड जो आपकी काफी फास रहे तो यह चीज़ का आपको यहां पर ध्यान रखना है र LPDDR4X RAM टाइप के साथ में ही स्मार्टफोन लेना LPDDR3 RAM के साथ में कभी भी आज की डेट में स्मार्टफोन को पर्चेस बत करना तो RAM & ROM भी काफी जदा यहां पर इंपोर्टन चीज यहां पर रखता है एक स्मार्टफोन बाइंग काईड में अगर अभी तक कि आपको प्रॉमन्स को आपको यहां पर मैटर करता है और बहुत जादा इंपोर्टनसी आपको देना पड़ेगी क्योंकि प्रोसेसर अगर फोन का अच्छा नहीं रहेगा तो फोन लेके मतलब नहीं क्योंकि कैमरा कितना भी अच्छा देदो RAM कितना भी अच्छा देदो बैटरी कि इतनी अच्छे हो जाओ डिजाइन कितना अच्छा हो जब तक फोन का जो दिल है वह स्ट्रॉंग नहीं रहेगा तो मतलब भार से क्या करने का है तो प्रोसेसर सबसे इंपॉर्टन पार्ट यहां पर प्ले करता है और अगर आपको फोन बोलते हो नहीं यार दो साल चलाना ह तो प्रोसेसर अच्छा लोगे तभी फोन को जो दो-तीन साल आप इस्तेमाल कर पाओगे घटिया प्रोसेसर लोगे या कोई भी प्रोसेसर को देखोगे नहीं और को बाकी की चीज़ देखके लोगे तो कभी भी आप अपने स्मार्ट फोन से हैपी नहीं रोगे तो प्रोस सकते हो जो optimization रहता है काफी जबरदस रहता है काफी स्मूज चलता है तो मैं आपको पहली प्रिफरेंस जो snapdragon का प्रसेसर रेकमेंड करूँगा मीडिया टेक का जो हीलियो जी 90 हो गया या हीलियो जी 70 80 वगरा काफी जबरदस प्रसेसर है तो वह भी आप यहां पर जा सकते हो लेकिन मैं आपको बता दू कि जो इन्फिनिक्स है बाकी के ब्रेंड जो है स्नैप ट्रेकन के प्रसेसर मतलब 730 जी हो गया 712 हो गया यह और भी जो स्नैप ट्रेंगन 720 जी हो गया यह सारे प्रसेसर को मैं बुलूँगा प्रिफरेंस दो अगर आपको इन मिड रेंज स्मार्टफोन या पर पर पर्चेस कर रहे हो तो पांच वे पॉइंट के हम बात करें तो वह हैं कैमरा सब लगाने से स्मार्टफोन जो अच्छा हो जाता है सब बिलकुल भी नहीं है क्या चारों केमरे साथ में चलते बिलकुल भी नहीं है लोग जिसको knowledge नहीं रहती दुकान में जाते हैं बोलते हैं बहुत बहुत अच्छा output हमें देखने को मिलेगा बट विचारे को knowledge नहीं रहता है पर जिसको knowledge है या नहीं है मैं आपको बता दू चार camera लगान लिने से phone का camera अच्छा नहीं हो जाता है सबसे पहले जो आपको preference देना है वो आपको main sensor पर देना है कि main sensor smartphone का कौन सा है जो बहले 48 Megapixel 68 Megapixel जो भी हो लेकिन आपको देखने है और Sony का sensor अगर आपका रहता है MX586 हो गया 686 हो गया वगरा तो उसको पहली preference दो उसके बाद में जो Samsung का GW1 हो गया GM1 हो गया वो सारे भी ठीक ह है उसके हिसाब साब देख सकते हो और कभी भी अगर आप smartphone का जो camera's है आप खड़े-कड़े वहाँ दुकान में देखोगे तो आपको अच्छा ही दीखीगा क्योंकि lighting वगरा बहुत ज़्यादा रहता है और colorful दुकान रहती है तो काफी अच्छा आपको देखने को मिलता है कभी भी अगर आप smartphone purchase कने जार उसका camera देखना है तो से पहले आप YouTube पे 10 वीडियो देख लो क्योंकि आप invest कर रहे हो कुछ चीज तो से पहले 10 वीडियो देख लो तो कुछ चले नहीं जाएगा तो आप 10 वीडियो देख लो camera comparison देख लो camera review देख लो उसके बाद में आपको exactly में पता चल जाएगा कौन से model का कौन सा camera है लेकिन primary sensor जो है main sensor जो उसके बारे में तो आपको यहाँ पर देख नहीं पड़ेगा क्योंकि बहुत सारे brand जो है आपको sensor के बारे में बताते ही नहीं है तो sensor main sensor जो आपको देखना पड़ेगा अब बहुत सारे लोग जो अगर आप फोन ले रहे हो या मतलब आपका एमाई की गैलरी या जो भी वगर आपके जो स्टोर वगर है तो वहाँ पर जाके परसनली जाके अगर आप चेक करोगे तो आपको selfie camera का जादा एडिया आएगा एस कंपेटू सिर्व मेगा पिक्सल देखने से तो जबी भी अग देखना और selfie camera एक बार उसको चेक आउट कर लेना उसके बाद में जैसा आप कुछ यह वैसा आप जो camera को सेलेक्ट कर सकते हैं गाइस सिक्स पॉइंट के अगर हम बात करें तो वह है Android वर्जिन और यू आई तो यू आई आपकी personal choice रह सकते हैं बहुत सारे ऐसे लोग रहते हैं जिसको एक्दम clean इंटरफेस के साथ में जा सकते हैं लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे रहते हैं कि कस्टमाइजेशन पसंद है मैं मेरी बात करो तो मुझे कस्टमाइजेशन अच्छा लगता है में यू आई का अच्छा लगता है फंटाच वैस का अच्छा लगता है तीम से अगरा डाल सकते हैं और आइकॉन वगरा चेंज कर सकते हो मतब ऊपर नीशे सब सारी शीदे कर सकते हैं तो मुझे यह सारी यू आई ज़्यादा पसंद आते हैं तो जबी आपके जो परसनल परचेस करें तो से बहले आपको यहां पर इक चीज धिकना पड़ेगा कि यह फॉन में सब है यह नहीं है बहुत सारे मिड रेंज और बजट सेग्मेंट के स्मार्ट फॉन में जो जारो सेंसर नहीं रहता है तो आपका यहां पर काम है आपको यूटूब पर और बाकी की लेना चाहिए तो देखो अमलेट डिस्प्ले तो मैं बोलूगा है इन डिस्प्ले फिंगपेंट स्कैनर वगरा यहां पर मस्ट है साथ में साइड माउंटेड लो बैक लो आपकी पसंद है वह जैसा स्पीड अगर आपको देखना है तो वह देखो अधरवाई साइड में या पीछे लोग वह आपकी मर्जी है साथ में फेस अनलॉक की स्पीड भी एक बार चेक कर लेना यूटूब पर वीडियो वगरा यार पहले ही आ जाती है सेल से पहले तो वहाँ पर आप जो चेक आउट कर सकते हैं जो ओनेस वीडियो बनाता है मैं उसकी बात कर रहो नेक् बैटरी लाइफ हम देखते हैं 6000 एमेश की बैटरी है चलो ले लो और मतलब बहुत सारी सीज़े हो जाएगी लेकिन आज की रिट में इसता नहीं है 6000 एमेश की बैटरी मान लेते हैं बहुत अच्छी रहती है लेकिन उसके साथ मैं आपको कौन से वाट का चार्जर मिल रहा तो मैं जाओंगा 30 वाट चार्जर के साथ में 4500 एमेश बैटरी के साथ में क्यूंकि 6000 एमेश बैटरी के साथ में आपको फास चरजिंग इतनी नहीं मिल रही है तो 3-3 घंटा आपको यहां पर चार्ज करने में लग जाता है जबकि 4500 एमेश की बैटरी जो आपको पूरा जो चार्ज कर रहे है वो चीज भी यहां पर देखना काफी ज़्यादा आप सकते हो आपको देखना ही पड़ेगी क्योंकि आज की डेट में 2020 में जो है मिट रेंज में भी आपको 30 वाट के जो है चार्जर देखने को मिल जाते तो यह इंपोर्टन पॉइंट यहां पर था इस नेक्स यहां पर पॉइंट की बात करें जो कि काफी ज़दा इंपोर्टन पॉइंट है बहुत सारे लोग क्या करते है ब्रेंड को मतलब प्रिफर करते और मतलब बोलते है यह चाइनीज है या बाकी के जो भी बोलते है लेकिन मैं आपको बता दू वो जो ब्रेंड है वो आपको सेम फीचर जो नॉर्मल जो ब्रेंड है शाओमी, रियलमी और बाकी के जो मोट्रोला वगरा हो गया तो यह सब जो है वो आपको 20,000 में जो स्माटफोन प्रोइड कराते है अब सामसंग हो गया या बाकी के कोई स्माटफोन हो गया है वही सेम फीचर के साथ में यह फोन आपको 40,000 35,000 रुपए में यहां पर दे रहे तो आपको क्या करना चाहिए तो ठीक है आप Samsung के बहुत बड़े फैन हो और आपके पैसे जादा है तो आप Samsung का फोन ले सकते हो लेकिन मैं recommend करूँगा कि जो बाकी के जो 20,000 रुपए में जो आपको brand जो है same feature provide करा रहे तो उसके साथ में मैं आपको recommend करूँगा कि उसके साथ में जाओ क्योंकि सिर्व आप Samsung के नाम के लिए जो है आप इतना double पैसा पे क्यों करोगे वो चीज वही पैसा जो है आप दूसरी चीज में या पर use में ले सकते हो तो सिर्व आप brand के नाम पे जो है brand आपको double पैसा चार्च कर रहा है सिर्व वो Samsung लिखा हुआ है उसके नाम पे तो यह चीज भी मेरे इसाब से गलत है आपको same चीज सिर्व आपको other brand में same features अगर आपको priority list के इसाब से मिल रहा है तो आप उसके साथ में जो ऐसी मेरी यहां आपर आपसे recommendation है नेक्स अगर हम service की बात कर लेते हैं तो service हर brand के आपको अलग देखने को मिलती है पहले बहुत जदा डिफ्रेंस रहता था जो है वह service center वह brand का है या नहीं है वह आप खरीतने से पहले एक बार चेक कर लेना क्योंकि आपको कभी भी service center की ज़रूरत पढ़ सकती है तो यह तहीं मेरी यहां पर smartphone buying guide 2020 के लिए आपको यह वीडियो पसंद आ रहेगी मुझे पता है वीडियो थोड़ी लंबी हो चुकी है बट आपने अगर पूरी देखी रहेगी अभी तक क्या अगर आप देखे रहे हो तो आपके जो कुछ ना कुछ आपको जो help आगे जाके मिलेगी तो ऐसी यह ती मेरी वीडियो आप स्मार्टफोन पर्चेस करने से पहले क्या कुछ चीजों का धान रखते हो और आप यहां पर कौन से ब्रेंड को यहां पर प्रिफर करते हो जो बताना नीचे कमेंट्स में आपको पसंदना होगी और किसकर आपको पसंदना है तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलता आप से देख लेगे इस वीडियो में चिप तक के लिए थाइंक